सबको नमशकार दिल्ली के अपने दो करोड लोगों ने मिलके अपने मेहनत से सावधानी से करोना के उपर हम सब लोगों ने मिलके काफी काबो पा लिया है लेकिन अभी अपने को निश्चिंत नहीं होना सारी सोशल डिस्टेंसिंग मास्क यह सब हम अपनी अतियात बरते रहेंगे क्योंकि करोना कभी भी बढ़ सकता है लेकिन अपने सामने अब एक बड़ी चुनौती है कि किस तरह से अर्थ विवस्था को पट्री पे लाया जाए लोगों की दुकाने बंद हो गई है धंदे बंद हो गई है इंडस्ट्री बंद हो गई है लोगों को काफी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में अब दिल्ली के लोगों ने बड़ी बड़ी चुनौतियों को स्विकार किया और उनको चैलेंज को स्विकार करके जीता है तो मैं समझता हूँ कि हम सब लोग मिलके इस अर्थ विस्था की चनौती को भी हम लोग जीतेंगे आज एक कैबिनेट मीटिंग अभी थोड़े देर पहले हुई थी हमारी उसमें एक महतोपून निरने लिया गया है जो मैं समझता हूँ कि दिली की अर्थ विस्था को आगे ले जाने में महतोपून कदम होगा दिली में डीजल के दाम काफी ज्यादा थे अभी तक दिली में डीजल अभी 82 रुपए कल का जो दिली में डीजल का रेट है वो 82 रुपए था आज दिल्ली की कैबिनेट ने निरने लिया है कि दिल्ली में डीजल के उपर और डीजल के उपर वैट के रेट 30 प्रतिशत से घटाके 16.75% कर दिये जाएंगे तो काफी बड़ी रिड़क्शन की जा रही है इस से दिल्ली में डीजल के दाम 8 रुपए 36 पैसे प्रति लीटर कम हो जाएंगे तो जो डीजल कल 82 रुपए का मिल रहा था वो डीजल अब 73 रुपए 64 पैसे का मिलेगा बहुत सारे इंडस्ट्री से बहुत सारे व्यपारियों से लोगों से ये डिमांड आ रही थी कि डीजल के ज्यादा रेट की वज़े से सब को तकलीफ हो रही है लोगों के बजट पे असर पड़ रहा है व्यपारियों को तकलीफ है इंडस्ट्री को तकलीफ है मैं समझता हूँ कि इस निर्ने से दिल्ली की अर्थ विवस्था को एक पुष्ट देने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी पिछले एक हफ़ते से हम लोग दिल्ली की अर्थ विवस्था को बढ़ाने के लिए कई सारे कदम उठा रहे हैं से सोंब वार Local मैंने ऐलाम किया था कि रेडी पट्री वालों को काफी तकलीफ हो रही है रेडी पट्री वालों को कि रजाव कि शुण करें एक जौब्स पॉर्टल शुरू किया गया जहां पे बहुत सारे ऐसे व्यापारी हैं बहुत सारे ऐसे इंडस्टिलिस्ट्स हैं जिनके काम करने वाले लोग कोरोना के दुरान फैक्टरी बंद होने से दुकान बंद होने से अपने अपने गाउं चले गए और अभी लोट के नहीं आए दीरे दीरे आ रहे हैं लोग तो उनको काम करने वालों की कमी हो रही है ऐसे बहुत सारे लोग है जो काम करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं कि हम कहां जाएं नौकरी मांगने के लिए इन सब लोगों को मिलाने के लिए जो काम देना चाहते हैं और जो काम लेना चाहते हैं उनको मिलाने के लिए अभी हमने दो-त 7000,577,777 company या काम देने वालों ने अभी तक register किया है, 24,785 नौकरियां इसमें एड़र्टाइज कि गये हैं, 24,785 नौकरियां इसमें आई है अभी तक, और 32,865 नोकरी के लिए अपलाई किया है, तो जैसे मैं कल एक टीवी चैनल पर देख रहा था एक जीन्स बनाने की किसी की फैक्टरी है उसने बताया कि जी मेरे 35 काम करने वाले लोग होते थे अब केवल तीन बचे हैं बाकि सब चले गए और बोला मुझे लोग नहीं मिल रहे थे इसलिए मैं फैक्टरी शूरू नहीं कर पा रहा था लेकिन जब से जॉब्स पोर्टल आया है बोला उसमें मैंने इसको डाला कि मिरे को 35 मिचे और बोला मिरे को 190 से जादा लोगों के कॉ बोला चुके हैं कि वो काम करने के लिए तैयार हैं मुझे लगता इस कदम से अपनी अर्थ विवस्था को बहुत जादा पुश मिलेगा तो मैं सभी दिल्ली की जितने व्यापारी हैं जितने इंडस्ट्रिलिस्ट्स हैं सब से अपील करता हूं कि आईये सब लोग मिलके द दिल्ली की अर्थ विवस्था को फिर से एक बर पट्री पे लाते हैं मैं सभी दुकान वालों से अपील करता हूं व्यापारियों से अपील करता हूं कि अपनी अपनी दुकाने खोलें और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखें और मास्क पहन के रखें लेकिन अब अ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए ताकि उनसे अगर उनकी और भी कोई समस्या होगे उनसे समस्या उनको ठीक करने के कोशिश करेंगे नमस्कार